हेलो स्टुडेंस आज हम क्लास 7 की साइन सब्जेक्ट की वक्षी निमर 5 कर रहे हैं ति 3 अगस्त की लिए आई है इसमें हम हाव न्यूट्रिंस अर्प्लेंश इन दर सोयल के बारे में पढ़ेंगे चले बच्चों शुरू करते हैं राधिका ड्यूरिंग हर विजिट वा नि मैनियोर डालते हुए मली को दिखा होगा till पर्ट tech लेंशर बी आर्ट को लूटनिश देता है इसी तरह से मैनियोर भी प्लांट को नेटिशिन देता है लेकिन मैनियोरा। अपने इस तरह के मैन्योर को बनते हुए कि तुम में जुरूर देखा होगा गाउं में अनिमल्स के डंग से इस तरह का मैन्योर बनाया जाता है Plants absorb mineral nutrients from the soil for their growth and good health. So the amount of nutrients keep on decreasing the soil. Plants, minerals or nutrients को जमीन से ले लेते हैं, root से और plant को ग्रो करने में help करते हैं. दिरे दिरे ये nutrients जमीन में, soil में कम होते चले जाते हैं. But plants cannot take it directly, they need nitrogen in soluble form. वैसे तो air में बहुत सारी nitrogen होती है, लेकिन इस nitrogen का इस्तमाल plants नहीं कर सकते हैं. Plants को ऐसी nitrogen की जुरूरत होती है, जो soil में मिल जाए और water में dissolve हो जाए, जिसे वो absorb कर सके हैं, वे directly nitrogen को नहीं लिए सकते हैं. Bacterium called Bacterium called rhizobium which lives in the roots of gram, peas, moon, beans and other legumes can take atmospheric nitrogen and convert it into soluble form. कुछ plants में rhizobium bacteria होता है, जैसे कि gram, peas, moon, beans और दूसरे legumes यानि कि ऐसी फसलें जिनकी जमीन में roots में गांट होती हैं, इन्हें root nodules बोलते हैं, इनके अंदर ये rhizobium रहता है, ये rhizobium क्या करता है, ये air से nitrogen को लेता है और soil में fix कर देता है, और soil में इस तरह से convert कर देता है कि ये water के साथ मिलकर और ये nitrogen plant तक पहुँँ जाती है, Most of the pulses are obtained from leguminous plants, जितने में pulse होते हैं, वे leguminous plants से इसलिए मिलते हैं, क्योंकि इनके पास में nitrogen खूब होता है, और nitrogen से ही protein बन बाता है और pulse बनता पाती है, राइजोबियम अपना खाना खुछ से नहीं बना पाता है, इसलिए रूट की नोडियोल में रहता है, और इसे यहां से फूर और शेल्टर मिलता रहता है, और बतले में ये पूदे को nitrogen देता रहता है, और इससे प्लांट की ग्रोथ होती है, Symbiotic Relationship, the relationship between two organisms in which both get mutual benefit is called Symbiotic Relationship, ऐसे relationship जो दो organism के बीच में हो, जिससे दोनों को बराबर benefit होता रहे, यहां पर Symbiotic Relationship इसलिए है क्योंकि यहां पर प्लांट को भी help मिल रही है, नाइट्रोजन की और राइजोबियम को भी food और shelter मिल रहा है, अब इससे यह लिए विश्च Örgansy's Maniors are Organic Substances, यह Q1 ऐसे , यहां पर लिएह, यहां पर लिखना है, नाइट्रोजन नेजोगी है, नाइट्रोजन, कता है, यहां पर लिए। फो मिल रहे है जो इससे प्लांट बाइपोता रहे, जाह यहां पर लिखना है, यहां पर लिखना है, यहां अन्यों को बाता है and manures. Plants absorb nutrients from the soil for their growth and good health. So the amounts of these nutrients keep on decreasing the soil. These nutrients need to be added from time to time to enrich the soil. So plants need fertilizer and manures. अच्छा बत्यों, आज की वक्षिट में में इतना ही करना है, जल्द ही नेक्स वक्षिट के सुलीशन के साथ मिलेंगे.